तो जी आज मेरे किचन में बन रहे हैं सुपर टेस्टी शादी वाले छोले। गरम मसाले की वो महक, अच्छा सा कलर, गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी, यही सब चीजें होती हैं हलवाई के छोलों में, यानी हलवाई स्टाइल आज हम छोले बनाएंगे। तो जी सबसे पहले हमें छोलों को बॉईल करना है। इसके लिए मैंने ये Pressure Cooker ले लिया है। अब इसमें मैं छोले ऐड कर दूंगी। इनको मैंने काफ़ी अच्छे से धोकर पूरी रात के लिए सोक कर दिया था। ये तकरीबन आधा किलो छोले हैं। चलें जी, अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। तो पानी इसमें हमें थोड़ा सा ज़्यादा रखना होगा क्योंकि इसमें हमें कई सारी सीटी देनी है और छोलों को अच्छे से गलाना है। ये देखें, इस तरह से आपको छोलों के ऊपर थोड़ा पानी रखना है, यानी छोलों के ऊपर चार से पाँच इंच पानी होना ही चाहिए। चलें जी, अब इसमें मैं ये ऐड कर दूंगी एक टीस्पून नमक। ये मैं ऐड कर रही हूँ तकरीबन हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर। इससे ना छोले बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाते हैं। साथ ही डाल देंगे आप इसमें एक दो स्टार फूल। और जी अच्छा सा कलर इस पर आए इसके लिए हम इसमें डाल देंगे दो टी बैग। ये अगर आपके पास नहीं है तो दो टीस्पून चाय पत्ती की एक पोटली बनाकर ऐड कर दें। तो मैंने इसको एक बार अच्छे से चला दिया है। अब इसको कवर करेंगे और इसको पाँच छः प्रेशर दे देंगे। छोलों को बस अच्छे से हमें सॉफ्ट कर लेना है। और ये ज़रूरी नहीं है कि पाँच छः सीटी में ही आपके छोले सॉफ्ट हो जाएं, हो सकता है इससे कम में हो या फिर आपको इससे एक दो ज़्यादा भी लगानी पड़े। बस प्रॉपर तरीके से छोलों को गला लीजिए। तो जी मैंने इसको दिए हैं टोटल सात प्रेशर और मैं आपको दिखा देती हूँ छोले हमारे बॉईल हो गए हैं। कलर तो अभी से काफ़ी अच्छा लग रहा है, बस हमें चेक और कर लेना है ये कितने सॉफ्ट हुए हैं। तो जी ये तो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, ये देखें, है ना एकदम से परफेक्ट। तो इसी तरह से आपको छोलों को सॉफ्ट कर लेना है, बिल्कुल अच्छे से गला लेना है छोलों को और फिर इनको सेपरेट कर लेना है, यानी पानी और छोलों को अलग-अलग कर लेना है। चलें जी, अब देख लेते हैं थोड़े से मसाले। मैंने कुछ ड्राई मसालों को एक जगह किया है और जी इनमें मैंने लिया है एक टीस्पून नमक, और ये वैसे आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। साथ ही लिए जी ये एक टीस्पून हल्दी, एक टेबल स्पून लाल मिर्च, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और ये है जी अमचूर पाउडर, ये आपको हाफ टेबल स्पून लेना है। ये भुने हुए ज़ीरे का पाउडर तकरीबन हाफ टेबल स्पून, बहुत थोड़ा सा लेंगे काला नमक, एक टेबल स्पून गर्म मसाला और ये एक टेबल स्पून chana masala और ये है जी हाफ टेबल स्पून कसूरी मेथी, थोड़ा सा मैंने इसको रोस्ट करके पाउडर बना लिया है। चलिए जी फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। मैंने ले ली है एक कढ़ाई, इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। तो ऑयल इसमें ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं जाता है, दो तीन टेबल स्पून आप ऐड करिए। अच्छे से गर्म करके इसमें ऐड कर दीजिए प्याज। प्याज को मैंने थोड़ा सा ग्राइंड किया है दरदरा, तो इसको हमें यहाँ फ्राई कर लेना है। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इतना जो प्याज का कच्चापन होता है ना, बस खाली वो दूर करना है। और जब ये प्याज हमारी रेडी हो जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए, इनका कच्चापन चला जाए, तो इसमें हम ऐड कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये मैंने ऐड किया है डेढ़ टेबल स्पून।
इसको भी हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कच्चापन निकल जाए और अच्छे से भून कर इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट, यानी टमाटो प्यूरे। तो जी ये पेस्ट मैंने बनाया है दो बड़े साइज़ के टमाटर से। आपको जो हाइब्रिड टमाटर आते हैं वो इस्तेमाल करने हैं, देसी टमाटर ऐड नहीं करने हैं अगर आपने मेरी तरह से अमचूर पाउडर ऐड किया है। और जी अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं देसी टमाटर का तो फिर थोड़ा सा अमचूर पाउडर को हाथ रोक कर इस्तेमाल कर लेना। अच्छा जी, जो भी मैंने सूखे मसाले लिए थे वो मैंने सारे के सारे इसमें ऐड कर दिए हैं। मसाले को हमें काफ़ी अच्छे से यहाँ भूनना है, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको बहुत अच्छे से भूनेंगे। तो जी ये मसाला हमें भूनना है तब तक जब तक ऑयल थोड़ा सेपरेट नहीं हो जाता। अब ऑयल इसमें हमने ज़्यादा ऐड तो नहीं किया है जो फ़ौरन से आपको दिखने लगेगा, इस तरह से दिखेगा बहुत ही हल्का हल्का सा। तो बस जब इस तरह से आपको नज़र आए थोड़ा थोड़ा सा ऑयल तो समझ लेना कि आपका मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। और जी इसमें फ़ौरन से ऐड कर देना अपने उबले हुए छोले। छोलों को मसालों में अच्छे से मिला लेंगे और फिर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, वही पानी जो हमने सेपरेट किया था, यानी छोलों वाला ही पानी हमें इस्तेमाल करना है। पानी ऐड करके आप इसको थोड़ा सा चला लेना और बस चलाकर इसको थोड़ा सा मैश कर लेना। और ये देखें जी कैसे मैशी मैशी से हो रहे हैं ना। आपको अगर इसमें थोड़ा सा तीखा और चाहिए तो इसमें आप दो तीन हरी मिर्च ऐड कर देना। मैंने इसमें ये चार हरी मिर्च ऐड कर दी हैं। बस अब इनको आप थोड़ा सा चला कर देख लेना और थोड़ा सा अगर आपको ये लूज रखना है तो इसमें पानी ऐड कर लेना। मेरे पास ये थोड़ा सा पानी बचा हुआ था जिसमें मैंने छोलों को उबाला था, तो ये मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। आप पानी इसमें अपने हिसाब से ऐड करना, आपको किस तरह का इनको रखना है, थोड़ा सा थिक रखना है या फिर लूज़ रखना है। लेकिन कोशिश करके ना पानी आप इसमें चाय पत्ती वाला ही डालना अगर आपको कलर अच्छा चाहिए तो। लेकिन वैसे कोई मसला नहीं है, आप इसमें नॉर्मल पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इनको अभी थोड़ा सा चला कर देख लेना कि ये बिल्कुल वैसे ही हो गए हैं जैसे आपको चाहिए, और फिर इनको कवर कर देना। तीन चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेना। तो जी मैंने इनको पका लिया है, ये देखें बहुत ही अच्छे से बन गए हैं ये। और अगर आप समझ रहे हैं ये कंप्लीट हो गई है तो कंप्लीट नहीं हुई है, अभी इसको हमें तड़का लगाना है। तो गैस मैंने यहाँ बंद कर दिया है और निकाल लिया है इनको एक सर्विंग बॉल में। अब इनको हम तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए थोड़ा सा ऑयल आप गर्म कर लेना, इसमें ऐड करना थोड़ी सी मिर्च, थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर। बस फिर इसमें डाल देना थोड़ी सी हरी मिर्च और बस ये थोड़ा सा चटकेगा, अच्छी सी खुशबू आपको आने लगेगी और फौरन से आप लगा दीजिए तड़का। तो अभी ये छोले हमारे बिल्कुल तैयार हो गए हैं, कितने प्रेजेंटेबल लग रहे हैं और इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनी है और मेरे किचन में बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो आपको ये ट्राई करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।